जैसे करें करें आप देख रहे हैं, wegetables ब्लांच हो रहे हैं, mix veg के लिए लेकिन हम आज इसे बनाएंगे restaurant style में, mix veg के लिए, आज मैं ब्लांच करी हूँ, 1 काटोरी गोबी, 1 काटोरी बीन्स, और 1 काटोरी गाजर, यही vegetables हैं जिनको थोड़ा cooking चाहिए होता है, आप चाहे तो ये fry भी कर सकते हैं लेकिन ब्लांच करना एक healthier option है सबजियों को मैं गरम पानी में 3-4 मिनिट तक बॉइल करूँगी इसे ब्लांचिंग कहते हैं अब हमारे वेजटिबल अच्छे से ब्लांच हो गए हैं इनको अब हम निकाल लेंगे तड़के के लिए दो चमच तेल एक चमच जीरा एक चमच अद्रक एक चमच लसन बारी कटा हुआ दो हरी मिर्च बारी कटी हुए लसन ब्राउन करने के बाद हम डालेंगे दो प्याज बारी कटे हुए प्याज हलका ब्राउन करने के बाद हम इसमें तीन टमाटर की प्यूरी डालेंगे आदा चमच हल्दी, नमक स्वाद अनुसार, एक चमच लाल मिर्ची पाउडर, यह जो प्यास टमाटर अद्रक लसन का मसाला बनाया हमने, यही मसाला हर रेस्ट्राउंट की एक बेस ग्रेवी बनाता है, जिसमें सब्जियां चेंज होती रहती है, मैंने यहां पे मसाले जो है फाइनली चॉप किये हैं, आप चाहे तो उन्हें ब्लेंड भी कर सकते हैं, तो आपकी कंसिस्टेंसी और स्मूध हो जाएगी, तमाटर को हम अच्छे से पका लेंगे, जब तक और सेपरेट ना हो जाए, दो चम्मच, कैंट टोमेटो प्यूरी, यह जो है हमारी ग्रेवी को थोड़ा सा वॉल्यूम और डेप्थ देगी, एक से डेट चम्मच, धनिया पाउडर, नेक्स्ट मैं डालूंगी काजू की पेस्ट, इसे मैंने पंदरा काजूों को मिक्सी में पानी के साथ ब्लेंड किया है, अब हम इसमें हमारे ब्लांच्ट वेजटेबल्स डाल देंगे, एक मुठी फ्रोजन मटल और एक मुठी शिम्ला मिर्ची, इसमें से हलका हमारे वेजटेबल स्टॉप जिसमें हमने सबजियां ब्लांच करी थी, वो डालके, इसको अच्छे से मिक्स करके, कवर करके मैं पांच मिनिट तक कुप करूंगे, अब मैं इसमें डालूंगी आदा कटोरी फ्रेश मलाई, आदा चमच गरम मसाला, मलाई जो है एंड में ही डालेंगे और उसको ज़्यादा कुप नहीं करेंगे, सबसे लास्ट में जाएगा हमारा पनीर और अब हम डालेंगे हलका क्रश करके इसमें कसूरी मेथी, किसी भी डिश में कसूरी मेथी डालने के पहले आप उसको अगर हलका तवे पर रोस्ट कर लेंगे तो उसकी फ्रेग्रेंस और एंहांस होगी, तो अब हमारा रेस्टरांट स्टाइल मिक्स वेज एकदम रेडी है, नेक्स्ट टाइम आप और नहीं करिये बलके खुदी घर पर बनाईए और ऐसी ही और दिल्चस्प रेसिपीज देखने के लिए देखते रहें, स्वाद अनसार स्वाद टाइब हुआए झाल